Metabolismo TV में आपका स्वागत है, जो metabolism और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का आपका स्रोत है। आपका शरीर झूठ नहीं बोलता। मैं Frank सुआरेज हूँ, मोटापा और metabolism का विशेषज्ञ, और आज मैं आपके साथ कुछ अनुभव, उपलब्धियाँ और खोजें साझा करना चाहता हूँ जो मैंने पिछले लगभग 18 वर्षों में की है, जब से मैं हजारों लोगों को वजन कम करने, मधुमेह को नियंत्रित करने, स्वास्थ्य को पुनः प्राप्त करने, ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने, यहाँ तक कि अच्छी नींद की गुणवत्ता को पुनः प्राप्त करने में मदद कर रहा हूँ। जब कोई व्यक्ति पूरी ज़िंदगी हर दिन या लंबे समय तक एक ही काम करता है, तो एक समय आता है जब आप ऐसी चीज़ें खोजने लगते हैं जो अन्यथा आपने नहीं देखी होती। हर वह व्यक्ति जिसके पास एक पेशा है, मान लीजिए एक महिला जो बहुत अच्छा खाना बनाती है, अगर वह बहुत अच्छा खाना बनाती है तो वह इसे बहुत बार करती है। एक समय आता है जब वह कुछ विशेष कौशल विकसित कर लेती है और कुछ ऐसी चीज़ें सीखती है जो बाकी लोग देखकर चकित हो जाते हैं। तो इस कार्य में लोगों को वजन कम करने और स्वास्थ्य पुनः प्राप्त करने में मदद करने के दौरान मैंने कुछ सीखा है। मैं एक पूर्व मोटा व्यक्ति हूँ। मैं वह हूँ जो मोटापा से पीड़ित था। मैं हमेशा से मोटा था, बचपन से ही। स्कूल में मेरा पीछा किया जाता था, मुझे बुली किया जाता था क्योंकि मोटापा काफ़ी नापसंद किया जाता है। मोटे लोगों के खिलाफ भेदभाव होता है, ये सच्चाई है, भले ही इसे स्वीकार न किया जाए, लेकिन ये सच्चाई है। मैं जानता हूँ क्योंकि मैंने इसे खुद अनुभव किया है, और मैं उन लोगों के लिए महसूस करता हूं जो Metabolismo TV देखते हैं, क्योंकि मैं जानता हूं कि वे किससे गुजर रहे हैं। आखिरकार जब मैंने यह खोजा कि मुद्दा खाना नहीं बल्कि metabolism है, तो सबको उन दुबले पतले लोगों में से एक के बारे में पता है जो पागलों की तरह खाते हैं और मोटे नहीं होते, ज़्वाइटाउज़ेंडाइन। मैं उन्हें प्यार से दुबले पतले अभिशप्त कहता हूं, लेकिन धीमे metabolism जैसी चीज़ भी होती है। तो इस metabolism और अन्य चीज़ों के पीछे के विज्ञान की खोज में मैंने बहुत सी चीज़ें सीखी हैं, और आज मैं आपसे एक चीज़ साझा करना चाहता हूं जो आपके काम आ सकती है, यह कहते हुए कि आपका शरीर झूठ नहीं बोलता। और इसका कारण यह है कि मैंने देखा है कि जिन सभी लोगों की हमने मदद की, उनमें से कई ने metabolism की शक्ति या मधुमेह बिना समस्याओं की किताब पढ़कर शुरुआत की, या हमारे इंटरनेट साइट पर गए, या मेक्सिको, कोस्टा रिका, पनामा में किसी नेचुरल स्लिम में गए, या संयुक्त राज्य अमेरिका में रिलैक्स स्लिम में गए, जो हमारी एक ऑपरेशन है, या प्यूर्टो रिको में, या यहाँ तक कि लोग जो हमें लिखते हैं, जो हमें बताते हैं कि देखिए मुझे ये समस्या है, मुझे मुंहासे हो गए हैं, मेरे गुदा में एक गांठ हो गई है, मुझे एक फिस्टुला है जो शरीर के किसी अन्य हिस्से में मवाद निकालता है, मेरे अंडकोश सूज गए हैं, ऐसी चीज़ें, है ना, हमें हर समय लिखते रहते हैं। तो मैं आपसे एक अवलोकन साझा करना चाहता था जो आपके काम आ सके। अवलोकन ये है कि आपका शरीर झूठ नहीं बोलता। मैं इस अवधारणा को समझाने के लिए एक पल के लिए बोर्ड पर जा रहा हूं जो आपके लिए उपयोगी है।
यदि आपके पास उन अजीब स्थितियों में से कोई एक है जिसके बारे में डॉक्टर कहते हैं, आह, यह आनुवंशिक होना चाहिए, यह वंशानुगत होना चाहिए, तो कई डॉक्टर जब किसी चीज़ का समाधान या कारण नहीं जानते हैं तो ऐसा कहते हैं, है ना? तो वे इसे आनुवंशिकी पापा और मम्मी और दादा दादी को मानते हैं, जो जाहिर है कि अगर वे वहाँ मौजूद नहीं हैं तो अपनी रक्षा करना मुश्किल है, है ना? लेकिन मैंने देखा है कि जब चिकित्सा को किसी चीज़ का कारण नहीं पता होता है तो वह उसे आनुवंशिक कारण मान लेती है। उदाहरण के लिए मेरे पास ऐसे लोग आए हैं जिन्होंने मुझसे कहा, मैं डॉक्टर के पास गया, मेरी उच्च रक्तचाप थी और डॉक्टर ने कहा कि मेरी उच्च रक्तचाप वंशानुगत है। क्यों? क्योंकि मेरी माँ को उच्च रक्तचाप था, मेरे पिता को उच्च रक्तचाप था और मेरे दादा दादी को भी। वही व्यक्ति जिसने मुझे बताया कि उसे उच्च रक्तचाप है जो वंशानुगत है और इसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता और उसे दवाइयां दी जा रही थीं, वही व्यक्ति, बिल्कुल वही व्यक्ति, हमने उसे कहा कि देखो, तुम्हें एक विशेष आहार की आवश्यकता है जो हमने लोगों को वजन कम करने में मदद करने के लिए बनाया है। लेकिन जब आप उन खाद्य पदार्थों को कम करते हैं जो वजन बढ़ाते हैं और जो बहुत अधिक इंसुलिन उत्पन्न करते हैं, तो इंसुलिन कम होने पर कम सोडियम रोका जाता है और कम सोडियम रोके जाने पर रक्तचाप कम हो जाता है। वही व्यक्ति जिसने मुझे बताया कि उसकी उच्च रक्तचाप आनुवंशिक है, कि डॉक्टर प्राधिकरण ने उसे बताया था कि यह आनुवंशिक है, तो जब हमने उसे तीन के बदले एक की डाइट पर रखा और उसे कोल्ड ड्रिंक, कोका कोला और ऐसी चीजों के बजाय पानी पीने के लिए मनाना शुरू किया और साथ ही हमने उसे कैट सॉर्ब लेना शुरू करवाया। कैट सॉर्ब पोटेशियम का एक सप्लीमेंट है, एक प्रकार का पोटेशियम जिसे पोटेशियम साइट्रेट कहा जाता है, जो शरीर से नमक निकालकर रक्तचाप को कम करने में बहुत प्रभावी है। तो जैसे ही हमने ये तीन चीजें की, तीन के बदले एक की डाइट, अच्छी हाइड्रेशन, कोल्ड ड्रिंक के बजाय पानी पीना और कैट सॉर्ब लेना, चार हफ्तों के भीतर उस व्यक्ति का उच्च रक्तचाप समाप्त हो गया। यानी कि जो दबाव, ब्लड प्रेशर, जो माना जाता था कि वंशानुगत है, डॉक्टर को दबाव की दवाइयां, मूत्रवर्धक और अन्य दवाइयां हटाने के लिए मजबूर होना पड़ा। इसका मतलब यह है कि वास्तव में यह कहना आसान है कि नहीं, यह आनुवंशिक है, यह एक वायरस है, यह एक सिंड्रोम है। जब डॉक्टर इस तरह से बात करता है तो वास्तव में वह आपको यह बताने की कोशिश कर रहा है कि मुझे नहीं पता कि यह किस कारण से होता है, यही सच्चाई है। अब हम यहाँ MetabolismoTV पर हैं ताकि आपको कारणों को समझने में मदद कर सकें। जब मैं कहता हूं कि आपका शरीर आपसे बात करता है या आपका शरीर आपको बताता है कि क्या हो रहा है, तो मैं इस बारे में बात कर रहा हूं। आपका शरीर जीवित है, आप एक आध्यात्मिक प्राणी हैं, हम सभी आध्यात्मिक प्राणी हैं, हम में से कोई भी केवल उसका शरीर नहीं है। तो शरीर एक जीवित जीव है, लेकिन यह आप नहीं है, मतलब आपका शरीर जैसे आपकी कार है और आप चालक हैं, मतलब आपके शरीर की कोई राय नहीं है, कोई दृष्टिकोण नहीं है, कोई ज्ञान नहीं है। राय, दृष्टिकोण और ज्ञान आपके पास है। आप व्यक्ति हैं, आप वह आध्यात्मिक प्राणी हैं जो उस शरीर को संचालित करता है, है ना? शरीर तो शरीर है और उसकी कुछ आवश्यकताएं होती हैं। उसे पानी चाहिए, उसे खाना चाहिए, उसे सेक्स पसंद है, उसे चुंबन पसंद है, इस प्रकार की सभी चीज़ें बिल्कुल सही। और हम सभी के पास एक शरीर है क्योंकि इसी से हम जीवन जी सकते हैं। लेकिन वास्तविकता ये है कि आप आप हैं और शरीर शरीर है। तुम्हारा शरीर जो एक जीवित इकाई है, लगभग ऐसा है जैसे वह तुमसे बात कर रहा हो, अगर तुम सुन रहे हो। हमने Metabolism के विषय में जो खोज की है वह यह है कि नेचुरल स्लिम प्रणाली से गुजरने वाले सत्तर आठ हजार से अधिक लोगों के साथ अभ्यास में शरीर के साथ होने वाली अधिकांश समस्याएं हमेशा भोजन के कारण होती हैं। मेरे निष्कर्ष के अनुसार किसी व्यक्ति की अधिकांश स्वास्थ्य समस्याएं उसके द्वारा खाए जाने वाले भोजन से उत्पन्न होती हैं। मैं क्या कहूं, आप आक्रामक खाद्य पदार्थों के एपिसोड देख सकते हैं और आप देखेंगे कि कुछ खाद्य पदार्थ glucose को ऊपर बढ़ा देते हैं और शरीर को असंतुलित कर देते हैं और शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, इसे नुकसान पहुंचाते हैं। उदाहरण के लिए, मैं व्यक्तिगत रूप से चावल नहीं खा सकता। मैं थोड़ा सा चावल खाता हूं तो मेरी चीनी 200 तक बढ़ जाती है, समझ रहे हैं। मेरी पत्नी झींगे नहीं खा सकती, उसकी भी चीनी बढ़ जाती है। मुझे चॉकलेट बहुत पसंद है लेकिन यह मुझे अच्छा नहीं लगता, ये मेरी glucose बढ़ा देता है। अब शरीर हमेशा आपको संकेत देता है। अब देखना यह है कि आप जागरूक हैं या आप जागरूक हैं और उस संकेत को देख सकते हैं जो वह आपको दे रहा है। उदाहरण के लिए एक चीज जो सबसे अधिक संकेत देती है वह है शरीर के अंत में गुदा का क्षेत्र, जहां से मल निकलता है। यह तंत्रिका तंत्र के लिए बहुत संवेदनशील क्षेत्र है। क्या हुआ अगर आप कुछ खाते हैं? मान लीजिए कि आपने कुछ खाया, जैसे कि मेरे साथ अभी हुआ। मैंने कुछ समय पहले सुअर का मांस खाना बंद कर दिया क्योंकि यह मुझे बहुत पसंद था, लेकिन सुअर का मांस glucose को बढ़ा देता था और वजन कम होने लगता था। अगर आप उदाहरण के लिए सुअर का मांस खाते हैं और अचानक आपको गुदा में खुजली महसूस होती है, तो जान लें कि यह खुजली एक चेतावनी है। अगर आप इसे नहीं समझते हैं तो आप सुअर का मांस खाते रहेंगे, भले ही यह आपको नुकसान पहुंचाए, और एक समय ऐसा आएगा जब यह फूट जाएगा, आपको फोड़ा हो जाएगा, एक फिस्टुला निकल आएगा और आप अंततः अंतःस्रावी विशेषज्ञ के पास जाएंगे, जठरांत्र रोग विशेषज्ञ के पास जाएंगे और वहां वे आपको एक चीरा देंगे, आपको बताएंगे कि शायद वहां एक छोटा सा कैंसर है, भगवान जाने क्या चीज है ना। लेकिन शरीर में जो कुछ भी होता है, शरीर हमेशा उसकी सूचना देता है। अब अगर आप इस संकेत पर ध्यान नहीं देते कि क्या हो रहा है, उदाहरण के लिए मेरे पास लोग आते हैं और कहते हैं देखिए मुझे मुंहासे हो रहे हैं। ये 40 या 50 साल की उम्र के लोग होते हैं, इन्हें मुंहासे नहीं होने चाहिए। यदि आपको मुंहासे हैं तो आपका शरीर आपको बता रहा है कि आप जो कुछ खा रहे हैं उसमें कुछ ऐसा है, यानी यह चीनी हो सकती है, यह चॉकलेट हो सकती है। हम सभी अलग अलग हैं, लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि आप जानें कि आपके शरीर द्वारा दिए गए सभी संकेत जैसे कि गले में खराश, आवाज का खोना, सिर दर्द, ठंडा पसीना, बलगम, श्लेष्मा, कब्ज, गुदा में खुजली, त्वचा में खुजली, अजीब एलर्जी, यह सब आपको चेतावनी दे रहे हैं। लेकिन यह आवश्यक है कि आप जागरूक रहें और समझें कि आपका शरीर आपको एक चेतावनी दे रहा है। हजारों उदाहरण हैं, जैसे कि मेरे पास कई लोग हैं। उदाहरण के लिए मेरे पास एक युवा है जो मुझसे कहता है, मैं कहता हूं उसके कुछ समस्याएं हैं जिससे वह भावनात्मक रूप से अस्वस्थ हो जाता है और मनोचिकित्सक के पास पहुंच जाता है। यह कभी-कभी ही होता है और मैं उससे बात करने लगता हूं, कहता हूं फलाना, क्या कोई ऐसा भोजन है जो तुम खा रहे हो जिसे खाने पर तुम्हारा शरीर कोई संकेत देता है, जैसे कि पेट फूलना, गैस बनना, थकान महसूस होना या खुजली होना। क्या आप मुझे हेलो कह रहे हैं डॉन Frank? अब जब आप यह कह रहे हैं तो हर समय उसके पिता मुझे बुलाते थे क्योंकि उसे मानसिक अस्पताल में भर्ती कराया जाता था। एक युवा लड़का जैसे मनोविकारी हो जाता था, है ना? अरे डॉन फ्रान, देखिए अब जब आप ये कह रहे हैं तो मुझे याद आ रहा है कि जब मैं चावल खाता हूँ तो मेरी पेट फूल जाती है। अरे ठीक है, इस लड़के का नाम रिकार्डो है। तो मैंने उससे कहा देखो चलो चावल को glucose के साथ माप कर देखते हैं। और हमने पाया कि वास्तव में हर बार जब वह थोड़ा सा रोल खाता है तो उसकी glucose ऊपर की ओर बढ़ जाती है। तो उसका शरीर उससे बात कर रहा है। अब यह आवश्यक है कि आप सुनें, कि आप सतर्क रहें और जानें कि शरीर में हो रही हर खुजली या कोई भी चीज या आंखों का पानी या आंसू या कुछ भी जो कांप रहा हो या जो भी हो, वह आपको चेतावनी दे रहा है। तो ध्यान रखें, आपका शरीर आपको सच्चाई बताता है, इसे सुनें। और मैं ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।